दोस्तो आईए आज जानते हैं रसीले जामुन के बारे में कुछ फायदे और नुकसान दोस्तो जामुन स्वाद में खटा मिठा होने के साथ साथ स्वास्त के लिए बेहत फायदे मन दे जामुन और आम का रस बराबर मातरा में मिला कर पीने से मधुमेह के रोगियों के लिए काफी लाबदायक होता है यह तोचा का रंग बनाने वाली रंजक द्रब्य मेलानीन कुशिका को सक्रिय करता है अतह यह रग्त हींता तथा लिउकोडर्मा की उत्तम ओसती है गठिय के उप्चार में जामुन बहुत उप्योगी है इसकी छाल को खुब उबाल कर बचे हुए घोल का लेप घुटने पर लगाने से गठिया में आराम मिलता है जामुन वैसे खानने में तो बहुत फायदेमंद होता है लेकि उसके साथ नुकसान भी हो सकता दोस्तो इतना ध्यान रहना चाहिए कि अधिक मात्रा में जामुन खाने से सरीर में जकडन, बुखार, आदी, आदी होने की सम्मावना बढ़ जाए इससे कभी भी खाली पेट नहीं खाना चाहिए और नहीं इसके खाने के बाद दोद पीना चाहिए बिसेले जंदो को काटने पर जामुन की पतियों का रस पिला देना चाहिए काटे गए जगा पर अगर इसकी ताजी पतियों का पुल्टिस बांधा जाए तो घाव जल्दी ही ठीक होने लगता है जामुन के चिकने पत्ते में नमी शोखने की बहुत ही जबडसत्चप्ता होती है जामुन यकरित को सक्ति परदान करता है और मुत्रासे में आई अव सम Украї्ता को समानने बनाने में सायब होता है इसके प्रति दिन उप्योग से योन तथा समरं सक्ती बढ़ जाती है जामुन के एक किलो गराम ताजे फल का रस निकाल कर धाई किलो गराम चीनी मिला कर सरवत जैसी चासनी बनाना चाहिए तो दोस्तों इस तरह से जामुन के पहुत सारे फायदे हैं और कुछ नुपसान क्योंकि अती हर जगा छती पहुंचाती है तो दोस्तों यदि इस तरह के और भी लावदाएक वीडियो चाहिए जो आपके सिहत को बरकरार रखे दोस्तों इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब पर लिजिए मिलते हैं अगली वीडियो में फिर से एक नई जानकारी को लेकर